सभी को नमस्कार। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं upsc Pre 2021 के बारे में, जो कि 10 अक्टूबर 2021 को होने वाली है। इसमें वीडियो में मैं अपने अनुभव से बताऊंगा कि किस प्रकार मैंने 4 बार IAS Prelims पास किया है। तो मैं अपना अनुभव आप लोगों के साथ साझा करना चाहता हूं कि आप भी अपनी प्री आसानी से निकाल सकते हो। इसके अलावा दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर, जरूर करना और वीडियो पसंद आए इसको लाइक शेयर जरूर करना, क्योंकि मैं हिंदी माध्यम के लिए विशेषकर अच्छे वीडियो लेकर यहाँ पे आता रहता हूँ। और प्री के बाद में भी ऐसे मैं कोर्स लेके आऊँगा आंसर राइटिंग के विशेषकर, क्योंकि आप जानते हो 3 बार मेरा इंटरव्यू कॉल हुआ है हिंदी माध्यम से, तो मेरे पास एक अच्छा खासा अनुभव है जो कि मैं प्री के बाद में आप लोगों के साथ जरूर साझा करूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसके बारे में कि प्री कैसे निकले, 100% सफलता कैसे हमें मिले। तो दोस्तों, इस समय मैं एक आशा आप लोगों से करता हूँ कि आपने अपना सिलेबस तो कम से कम पूरा निपटा लिया होगा, क्योंकि पहले एग्जाम हमारी जून में होने वाली थी, अभी एग्जाम आगे बढ़ गई, तो आपके पास एक्स्ट्रा टाइम मिल गया था रिवीजन करने के लिए। फिर भी कुछ ऐसे टॉपिक आपके बच गए हैं, जैसे करंट अफेयर की चीज़ें आपके अभी बच गई है, तो उनको आप आराम से कर सकते हो। एक करंट अफेयर का हमेशा एक डाउट रहता है कि कौन कौन से रिसर्च को फॉलो किया जाए, या मतलब इस समय एक तो मार्केट में इतनी बाढ़ आ जाती है करंट अफेयर के लेकर, फलाना डिकड़ा कोचिंग की ऐसे मतलब कौन कौन सी पढ़े। तो मेरे हिसाब से ये कि आप जो पढ़ते आए हो अब तक, कि आपने कोई मंथली मैगजीन जैसे विजन फॉलो की है, या इनसाइट की साइट फॉलो की है, या किसी ने ओनली IAS फॉलो किया है, तो एक जो आप कंटेंट हमेशा से फॉलो करते आए हो उसी को बार बार रिवाइज करना, यही सबसे अच्छा तरीका है आप लोगों के लिए। क्योंकि ज़्यादा करंट अफेयर के चक्करों में पड़ोगे ना तो आप मूल चीज़ों को छोड़ दोगे। तो एक चीज़ तो ये कि करंट अफेयर के चक्कर में ज़्यादा मत पड़ना, जो चीज़ें मेन चीज़ें कि जैसे विजन पीटी 365 अभी आ गई है तो उनको ज़्यादा से ज़्यादा हम रिवाइज करें, केवल एक रिसोर्सेज काफ़ी है। बाकी आपने जो न्यूज़पेपर से जो भी आपने मंथली नोट्स बनाए थे उनको आप ढंग से रिवाइज कर सकते हैं। तो एक तो ये बात है कि करंट अफेयर को लेकर ज़्यादा चिंता मत करना। और करंट अफेयर में ये है कि 10 से 15 महीने, 15 महीने के मानो या 18 महीने के करंट अफेयर आपने ठीक ठाक कर लिए हैं तो आपका काम बन सकता है। तो एक बात हो गई करंट अफेयर की। अब बात आती है सबसे इंपॉर्टेंट भूमिका इस समय की। दोस्तों, जब जब मेरा प्री निकला है, जैसे 4 बार प्री निकला है, तो मैंने लास्ट समय में ये कोशिश की थी कि जैसे मेरे पास 50 दिन बचे हैं तो मैं इस समय डेली एक पेपर लगाता था। डेली जैसे प्री का टेस्ट आता है, अब इसमें आपको मेरी ये सलाह रहेगी, आपको कहीं पेड कोर्स ज्वाइन करने की आवश्यकता नहीं है। मार्केट से आराम से आप जो फोटोकॉपी आती है कि मैंने 2 टेस्ट सीरीज फॉलो की, विजन और इनसाइट, और मार्केट से उठा के इन्हीं को मैंने लगाया। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें क्या होनी चाहिए कि जैसे आपका सिलेबस लगभग हो चुका है या नहीं भी हुआ, आपने रिवाइज नहीं किया, तो आप एक काम एक कर सकते हो कि 50% अपना पार्ट रिवीजन पे दे सकते हो और 50% पार्ट इस टेस्ट सीरीज पे देना है। जैसे मैं करता था कि मैं अपने इस समय के अपने जो टाइम है, जैसे मैं 10-12 घंटे इस समय पढ़ता था, क्योंकि 2 महीने ये होता है कि हम फुल्ली अपना टाइम डेडिकेट करते हैं IAS Prelims को, तो मैं अपना 50% टाइम डेडिकेट करता था रिवीजन को और 50% देता था मैं टेस्ट सीरीज को। जैसे मैंने कोई विजन का एक टेस्ट उठाया, या जैसे मैंने लक्ष्मीकांत आज रिवाइज किए, पॉलिटी पढ़ी उसमें से, तो अभी मैं विजन के जितने टेस्ट हैं उनको मैं लगाऊंगा। जैसे 4-5 टेस्ट पॉलिटी के हैं तो उनको अच्छे से लगाऊंगा। जैसे कैसे लगाऊंगा, 2 घंटे बैठूंगा, आराम से टेस्ट दूंगा और थोड़ा सा ब्रेक लेके फिर 2 घंटे दोबारा बैठूंगा कि इसमें मैंने क्या गलतियाँ की है और मेरी अच्छाइयाँ इसमें क्या है, स्कोर आपका चाहे 80 आ रहा है, 50 आ रहा है, 70 आ रहा है, चिंता मत करना, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा भी हमेशा टेस्ट सीरीज में स्कोर रियल में ईमानदारी से बता रहा हूँ कि 70, 80, 90, 100 मुश्किल से ज़्यादा था। तो इसमें आप चिंता करने की आवश्यकता आवश्यकता नहीं है कि 50 से 100 के बीच में आ रहा है तो आप ये देखो कमी कहाँ पे रह रही है, या तो आप सही से रिवाइज नहीं कर पा रहे हो या क्वेश्चन को सही से नहीं समझ पा रहे हो। तो इस चीज़ को करना कि ढंग से जैसे जो भी आप टॉपिक पढ़ते हो उसका टेस्ट लगाना, मार्केट से उठा के उसको ढंग से करना। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है टेस्ट देना ईमानदारी से, और उसका जो एक्सप्लेनेशन होता है कि आपकी क्या कमी है उसको ज़रूर देखना है, और जो आपकी कमी है उनको थोड़ा विशेष तौर पे देखना है कि यार यहाँ मैं गलती कर रहा हूँ, तो एक बात ये हो जाएगी। ऐसे करके जैसे इनसाइट के भी टेस्ट आते हैं, लगा सकते हो यार। इस साल तो इनसाइट आपको फ्री में टेस्ट दे रहा है, उसके ट्वेंटी टेस्ट फ्री में आप उनके साइट पर जाके देखना। इतना अच्छा मौका है कि बीस टेस्ट आपको जज करने के लिए मिल रहे हैं अपने आप को, तो आराम से उनको भी कर सकते हो। तो ऐसा करके इन पचास दिनों में आपका टारगेट ये होना चाहिए मेरे हिसाब से, मेरे अनुभव के हिसाब से, कि पचास साठ टेस्ट लगा दो, डेली एक टेस्ट लगाना है, उनको रिवाइज करना है। और लास्ट कोशिश ये करनी कि हर सप्ताह में जो टेस्ट आपने लगाए उनको दो तीन बार रिवाइज भी कर लो। रिवाइज करने में फिर ज़्यादा टाइम नहीं लगता। जैसे आपने कोई टेस्ट पहले दिया है, रिवाइज करने में मैक्सिमम आपको एक घंटा लगेगा, फिर थर्ड बार रिवाइज करोगे तो पंद्रह बीस मिनट उसमें लगेंगे। मैंने एक अपने अनुभव से जाना है कि जिन साथियों के, जो मेरे साथी हैं जिनके प्रीलिम्स में स्कोर 135, 140 तक आया या 150 तक भी एक दो बार मैंने देखा है उनका, तो मैंने एक चीज़ उनकी नोटिस की है कि इस समय वो अपना ज़्यादा से ज़्यादा टाइम डेडिकेट करते थे टेस्ट सीरीज को। जैसे उन्होंने दो टेस्ट सीरीज मैंने अभी बताई कि दो टेस्ट सीरीज को लेकर वो उसको बार बार रिवाइज कर लेते थे। वो ऐसा कहते हैं कि हम इस टेस्ट सीरीज को सब कुछ मानते हैं, इनको हम पाँच बार रिवाइज कर लेंगे। लेकिन ठीक है, अपने को जो अपना कंटेंट है उसको भी रिवाइज करना है, जो भी आपका कंटेंट है, जो भी आप पढ़ते आए हो अब तक, आपने पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स जहाँ से भी पढ़ा आपने, उनको ढंग से रिवाइज कर लेना और आप टेस्ट दे लेना। तो ऐसे करके पचास टेस्ट आप दे लेते हो तो मुझे नहीं लगता आपका प्री रुकेगा। और प्लस इसमें यह है कि रिवीजन पर ज़रूर देना, जोर देना कि जो आपने टेस्ट दिए हैं उनकी फोटोकॉपी आपके पास रहती है, जो उनका एक्सप्लेनेशन होता है उनको आप रिवाइज कर सकते हो। इस समय मैं आपको ये सलाह नहीं दूंगा कि आप उनके नोट्स बनाओ, टेस्ट सीरीज के नोट्स बनाओ। इस समय सलाह देने की उसमें आपको आवश्यकता नहीं है, क्योंकि इस समय जो टेस्ट आपके पास ऑलरेडी रखे रहते हैं उनका जो आंसर होता है उन्हीं को आपको बार बार रिवाइज करना है। यहाँ से दो तीन फायदे हो जाएंगे। एक तो आपका करंट अफेयर की जो चिंता रहती है कि यार आपने ज़्यादा फॉलो नहीं किया, तो टेस्ट सीरीज से भी करंट अफेयर काफ़ी कवर हो जाएगा। इसके अलावा जो स्टैटिक पार्ट है वो भी कवर हो जाएगा। अब बात आती है अन्य चीज़ों की जो महत्वपूर्ण चीज़ें इस समय जो सबसे ज़्यादा मेरे हिसाब से करनी चाहिए, मैं इस समय करता था। जैसे upsc के मैं करता था पच्चीस साल के पेपर। अब जो न्यू एस्पिरेंट है वो इस बात को मानते नहीं है, उनको ये लगता है कि पाँच सात साल के पेपर काफ़ी हैं। यदि आप मेरे से इस बात को पूछना चाहोगे कि आप इस समय क्या करते थे, तो मैं upsc के जो पच्चीस साल के पेपर है वो उठाता था, और उन्नीस सौ पचानवे के बाद के लेकर, तो उन पेपर में मुझे सबसे इंपॉर्टेंट जो एरिया है, जैसे हिस्ट्री है, आर्ट एंड कल्चर है, ज्योग्राफी के स्टैटिक पार्ट है, पॉलिटी के जो क्वेश्चन है, जो स्टैटिक पार्ट वाले हैं, उसमें ऐसा लगता है कि वहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन नई सालों में रिपीटेशन वहाँ से होता है। एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि upsc के पेपर का एक तरीका होता है। क्या तरीका होता है कि upsc हमेशा लॉजिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछता है। upsc ऐसे ही किसी स्टेटमेंट को वहाँ पे नहीं रखता है।
यूपीएससी का एक तरीका होता है कि वो ऐसे लोगों को छांटना चाहता है जो अपने विवेक, बुद्धि और अपनी मानसिक क्षमता का इस्तेमाल करें। ऐसा नहीं कि रट्टा मार के आप आराम से प्री निकाल सकते हो। तो उनमें एक क्या लगता है, लॉजिकल गेसिंग भी लगते हैं, चीट कोड भी उनमें कुछ होते हैं। मैंने ऐसे कम से कम 20 से 25 वीडियो बनाए कि कैसे यूपीएससी के पेपर को हम लॉजिकल वे में सोल्व कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में जाना और प्लेलिस्ट में जाकर इसको आप देखना कि मैंने 20-25 क्वेश्चन यानी मैंने 2020, 19, 18 के पेपर उसमें सोल्व करवाए। आप देखना कि मैं किस तरीके से उन पेपरों को करता था। दोस्तों विश्वास मानिए इस बात का, यदि आपने वो जाके ये वीडियो देखे, आपने 15-20 वीडियो, लोग तो इनके पैसे लेते हैं बहुत, पाँच पाँच हज़ार रुपये में बेचते हैं, लेकिन मैंने बिल्कुल फ्री में पढ़ा रखा है। आप एक बार जाके देखना, मैं गारंटी देता हूँ आपको, आपके यूपीएससी में 15 से 20 मार्क्स ज़्यादा आएंगे, निश्चित रूप से आएंगे, क्योंकि एक तरीका होता है, एक अनुभव है हमारे पास कि प्रीलिम्स निकालने का कि यार बार बार जैसे आसानी से प्रीलिम्स कैसे निकाल लेते हैं। हालांकि हार्ड वर्क उसमें होता है, कोई आसानी नहीं होती, बहुत मेहनत करनी पड़ती है, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन कुछ स्मार्ट तरीका भी होता है। और यही तरीका होता है कि यार बहुत सारे मैंने अपने दोस्तों को साथ देखी है प्रॉब्लम, विशेषकर हिंदी मीडियम के साथ में, कि पढ़ने में बहुत अच्छे हैं, पूरा हार्ड वर्क करते हैं, लेकिन फिर भी प्रीलिम्स फेल कर जाते हैं। इस तरीके से कि थोड़ा सा स्मार्ट तरीके से वो चीज़ों को देखते नहीं है, एनालिसिस नहीं करते हैं कि यूपीएससी के पेपरों में 10-20 क्वेश्चन अलग से भी आप सोल्व कर सकते हो, थोड़ा सा स्मार्ट और लॉजिकल वे को देखकर आराम से कर सकते हैं। तो ये हो गया मोटा मोटी आपका कि यूपीएससी के जो 25 साल के पेपर है इस समय देखने चाहिए, कम से कम 2-3 बार देखने चाहिए। और उन पेपर को देखने का तरीका मैंने बताया कि थोड़ा सा थिंकिंग के साथ देखो कि यार यूपीएससी ने जो क्वेश्चन सेट किए हैं कि क्यों किए सेट वहाँ पे, क्या उन्होंने ऐसा तरीका वहाँ पे रखा है, उसके पीछे की एग्जामिनर की भावना जानो कि यार ये क्वेश्चन हमसे क्यों पूछ रहे हैं। तो ये तरीका आपने जान लिया तो आपका जीएस में तो आपको स्कोर मतलब 110, 115 आ सकते हैं। जैसे मेरे 125, 110, 105, 102 हमेशा मतलब जीएस में अच्छा स्कोर रहा है। और इसमें एक चीज़ और है कि इस साल जैसे यूपीएससी ने और भी एग्जाम लिए, सीडीएस, एनडीए, सीपीएफ की जो एग्जाम होती है, आप इस साल जो यूपीएससी की 2021 में एग्जाम लगी है, 2020 में जो एग्जाम लगी है, यूपीएससी की साइट पे जाना और वहाँ पे उनका क्वेश्चन पत्र होता है और उनके आंसर की भी होती है, उनको डाउनलोड करना, उनको भी थोड़ा थोड़ा देखना जीएस के पेपर को, क्योंकि इस साल यूपीएससी किस प्रकार के पेपर अन्य एग्जाम के लिए बना रहा है, क्योंकि सेम पैटर्न होता है, उनका कोई ज़्यादा बदलाव होता नहीं है, तो इसका भी फ़ायदा मिलता है। तो इन 50 दिनों में आप क्या कर सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू अप्रोच यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन को ज़्यादा से ज़्यादा निकालो, बहुत ज़्यादा बेनिफिट यहाँ से मिलने वाला है। एक इसमें लास्ट में मैं सलाह देना चाहूँगा सी सेट को लेकर, दो दो जो दोस्त बार बार सी सेट में फेल हो रहे हैं तो 50 दिन में आप बिल्कुल रिस्क मत लेना, डेली 2-3 घंटा सी सेट को देना है। सी सेट में क्या करना है कि 10 साल के जो अपने सी सेट की यूपीएससी के पेपर है इनको निकालो, आपको एक तरीका हाथ लग जाएगा कि यार इसमें मेरा आराम से सी सेट क्वालिफाई हो जाएगा। जो लोग फेल होते हैं थोड़ा सा ये नहीं करते, थोड़ा वर्क नहीं करते होंगे, मेरे हिसाब से सी सेट में फेल होना एक मतलब मूर्खता ही कह सकते हैं। सी सेट में फेल नहीं होने चाहिए, क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ तो ऐसा आपके लिए है कि आप जिसमें कंफर्ट होकर उनको आराम से निकाल सकते हो। और इसमें ये लास्ट में एक चीज़ और बोलना चाहूँगा कि जैसे आपको ना एग्जाम में आपकी तैयारी के बावजूद भी आप एग्जाम में ना एक तो नर्वस फील करते हो, और यदि आपके अंदर मन में भय है ना तो ये आपको नुकसान कर सकता है, क्योंकि एग्जाम के अंदर आपका मन का और दिमाग का शांत होना बहुत ज़रूरी है ना, तो इस पर चीज़ पर भी ध्यान देना। थोड़ा इस समय योगा मेडिटेशन कर सकते हो। ये प्रैक्टिकल चीज़ें बता रहा हूँ कि सबके साथ समस्या आती है, चाहे आप कितनी तैयारी करके जाते हो, लेकिन फिर भी एग्जाम में एक फियर रहता है, एक टेंशन थोड़ी सी रहती है, तो उसको दूर करने के लिए अभी से थोड़ा थोड़ा योगा और मेडिटेशन करो, आ, मतलब अच्छे से उसको फ़ायदा मिलेगा। और मतलब एग्जाम के दौरान भी कुछ ऐसी ट्रिक होती है, जैसे ठंडा पानी अपने साथ में रखो, आराम से लंबी सांस लो। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिन पर हम आगे भी बात करेंगे। कमेंट में बताना कि ऐसी चीज़ों पर हम आगे चर्चा करते हैं। तो आज का हमारा वीडियो था कि किस प्रकार हम प्रीलिम्स निकाल सकते हैं, और इसको लाइक शेयर जरूर करना दोस्तों। Thank you. बहुत।